ओम सिरी गनीशाय नमदोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ अक्टूबर रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाल हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नो हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तों परिवार से आज अच्छे संबंध होने की संभावना बन रही है घरिल उच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके दुआरा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तता परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साति साथ आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कारें को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रकरखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी इत्मी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बनाकर रखें उनका आशिरवाद वैस्षयोग आपके लिए भग्य उद्या का निर्मान करेगा घर में कोई धर्मिक कार आज संपन हो सकता है जिससे घर में शकारत्मक उर्जा का वास होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज ज़्यादा से ज़्यादा विवादों से दूर रहने का आप प्रियतन करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार été को करें अपने आप पर भरोसा करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से स्वभाव में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्मव विश्वास उर्जा बनाकर रखना जरूरी है साते साथ विध्यार्तियों का भी ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंद्रित नहीं हो पाएगा जिसकी वज़े से दिक्कतें आ सकती है कोई पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संब भवना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्कर में किसी नजदी की रिस्तिदार अत्मा भाई के साथ कोई कहा सुनी होनी की भी आज आसंका है थोड़ा सावधान रहें साथी साथ कोई भी उपलबदी आज मिलने पर तुरंती ही उस कार्य को करें जादा सोच विचार करन दोस्तो ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी साथ किसी पडोसी के साथ ही इसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है करूद की अपेक्छा सांती पूर्ण तरीके से मामला सुल जाएं दोस्तो स्वयभाब में धहरे वे नर्मी बना कर आप रखें जल दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज प्रेम संबंदों को लेकर कुछ नया माहौल आपको देखने को मिल सकता है दोस्तो साथी साथ आपके कारों में जीवन साथी का सयोग आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरण संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वैवार में संतुलन बनाकर रखना अति आवशक हैं दोस्तो वैवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर्यादित बनाकर रखना अति आवशक हैं दोस् दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो कारेच छित्र में आज आपको सफलता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाएं बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी आज आप निवेस कर सकते हैं जो भविस्य के लिए आपके लिए काफी लाबदायक रहेगा दोस्तो साति सात कारेच छित्र में सहयोगियों और कर्मचारियों पर अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है वविस्यक छित्र में सभी का आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साति सात नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच्छ अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यारतियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छ रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज स्वास्थ को लेकर आपके ल रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए को आसपास के किशीभी मंदिर में चुपचाप रख आएं और मनीमन भगवान शुरदेव का इसमरण आप करते रहें जा दोस्तो साथी साथ ज़ाडू रखते समय आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप ज़ाडू रखें तब आपको कोई देखे ना ज घर में धन वैबब और यसमें वरद्धी होगी जा दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जै शुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद